कर दोस्तों मैं आपका दोस्त प्रवीन आपके अपने संदार यूप चैनल विजिलेंट हंट में आपका बहुत-बहुत रामत करता हुआ चलिए दोस्तों जैसे अल्फाबेट सेरीज हमने स्टार्ट किया था पार्ट 1 और पार्ट 2 हमने डाल दिया है आज है पार्ट 3 के बारी तो आज पार्ट 3 डालेगा और आज से आपका टाइप स्टार्ट हो जाएगा पहली वीडियो में और दूसरी वीडियो में हमने आपको बढ़ेंगे और फिर आगया बढ़ेंगे जिन लोगों ने अगी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें और बिल आइक को क्लिक करें ताकि आपको जो भी वीडियो में डाल के आपके पास बेज रहां तुरंत आपके पास पहुंचे और आप उसको अलफाबेट नाम से चैप्टर बना दिया है पार्ट वन और पार्ट टू मैंने उसमें डाल रखा है पार्ट थी आपको ज़स्ट कर रहा हूं तो पार्ट वन और पार्ट व्रोपर देख लें और फिर आज पार्ट थी देखेंगे तो बेहतरन तरीके साब कोई साही समझ म आ जाएंगे क्लियर है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो पार्ट 3 अलफाबेट में पहले टाइप पोजीशन बेस्ट प्रॉब्लम और पोजीशन बेस्ट प्रॉब्लम में पहला सबसे पहला क्या था वो था यूजर उडर का मतलब होता है कि जब पूर्शन अंग्रेजी वर्णमाला के बिल्कुल सही क्रम में पूछे यानि आप एक बार फिर से समझे इस बात को सबसे पहला जो कोस्टन उने बताया थो उसमें वह था यूजर उडर को हिंदी में कहते हैं अंग्रेजी वर्णमाला का सही क्रम यानि जब अलफाबेट बिल्कुल ए अग्रेजी वर्णमाला का सही क्रम इस से पहले आपको दोनों वीडियो देखना पड़ेगा पार न पर फिर चीजे प्रूपर आपको दो चीजे मैंने बताया था मैंने गाते हैं कि पहला पोजीशन ओफ लेटर किस पोजीशन पर कौन सा लेटर होता है यह आपको बिल्कुल कंठस्त याद होना चाहिए और दूसरा चीज आपका अपोजिक लेटर यानि किस लेटर के अपोजिक पर कौन सा लेटर होता है यह चीज आपको कंफर्म याद यानि आपसे कैसा कुछा जा सकता है जब भी एक पूछा जाएगा तो उसके पहले आपका एक वर्ड लिखा जाएगा को से लिखा जाएगा कि अंग्रेजी कि वर्ड माला के सही करव में अंग्रेजी वर्ड माला के सही करव में दिस धिस जो को लिखा एक करम मानेंगे इसको सिधा मानेंगे, उर्डा मानेंगे, प्रेड़ा मानेंगे, तो समझ रिखेएगा, अगर इन लिखाए कि अंग्रेजे रीड़य माला के सही करम में, तो कोई दिक्कत या आपको नहीं, आपको पता है कि इस ज्ड़य रीघ्ड जो करम होता वही होगा, लेकिन अगर यह एक्जाम में ऐसा ना लिखा हो अंग्रेजी वर्णमाला के हमेशा यही करम लेंगे क्यों पूर्णमाला में या फिर लिखा रहेगा अंग्रेजी वर्णमाला में इस तरी की कोशन से इस्तमाल कर सकता है कि अंग्रेजी वर्णमाला के सही करम में कोई इकत नहीं मुझे पता है सही करम क्या होता है तो इस तरीकिक कोश्व से अगर आपके एक्जाम में इंस सबक का मतलब क्या होता है लेकन आगर उसी देगा तो आपजिए कनफ़र्म दिया रहे रहेगा कोश्व 46 डूर्ट या इस तो क्वा क्या है उससे क्या पूछा आसकता है Apple कि स्जोट म्रूंzon अ सकते हैं वेशन विडियो में हर पोजीशन के नमबर बुधा है की नमबर के कुष्एन के कौनसा नमबर होता है नतरल गूजए अगर पूछ पहला कि बाए से कि वो में तसवा मैं हुआ है है श कि ड Melissa है यह तो आपको बता दिये गया है कि आपका बया Celtic आपका दाया दाया होता है यानि बाये से दसवे का मतलब है कि आपका लेफ्ट लेफ्ट होता और आपका राइट राइट होता है यानि आप अपने लेफ्ट से आगे बढ़ेंगे तो बाये से कहला है तो कह रहा है कि बाये से दसवेक्षर क्या होता आपको पता है कि कुछ सकता है मैं हर चीज को अपडेट कर देता हूं आपको पता है पी कौन सा स्थान को स्थान को होता है ठीक कि यह पूछ सब्सक्राइब करना है लेफ्ट नहीं वह लिखागा सिर्फ इस तरह पूछा जाए लेकिन जब सवाल राइट से पूछा जाता है तब हमें क्या करना होता है यहीं सवाल उल्टा करको पूछा जाए यहीं सवाल पुछा जाए दाय से दसवा क्या होगा यहीं से कोई दिक्कत नहीं है मुझे अगर आपको अंग्रेजी बर्डमाला याद है, कोंसा लेटर कोंस से अस्थान पर होता है, तब तो कोई दिक्त आपको होगा यह नहीं, आप अराम सhouse को पता सकते हैं। लेकिन अगर जाय से कूछा जा कि दाय से दसबा क्या होगा, तो अंगलेजी मर्णमालक आप हमेशा लेफ्ट से याद करते हैं, राइट से याद नहीं करते हैं और आपको याद करें कि उसकता भी नहीं है, क्योंकि इतना आपके पास पूरसत नहीं है कि सब्सक्राइब , मुझे पता है कि राइट से कैसे क्या है इस चीज को डारेक्ट कैसे निकालेगे कैसे निकाले कि यह समझ भे होगा तो पता है कि लेफ पो जिए और राइट पोजीशन और र्एट पोजीशन दियार में लब पोजिशन और राइट पोजिशन का जोड हमेंसे आमने किता बताया था 27 यानि आपको पता है कि sum of two opposite letter in alphabet is equal to 27 पता न यानि लेफ्ट से पहला और राइट से पहला लेफ्ट से दूसरा और राइट से दूसरा एक क्लिप दूरों का मान कितरा होता है 27 होता है अब पूछ रहा है कि राइट से 10 होगा और लेट से जो होगा यहां इन दोनों का मान हमेंसे कितरा होगा 27 होगा तो आपको अगर पूछ निकलना है तो 27 मेंसे 10 कटाएंगे क्या होगा 27 और 17 क्या होता है क्यों आप एक चीज दिमागर बठा लेजे मैं जो बोल रहा हूं जो लाइक बोलने जा रहा हूं उसको दिमागर फिट कर लिए क्या बोलने जा रहा हूं समझेगा अगर आप से क्या होगा राइट को किस में result में खर ले अगर आप से याद ना तो दिक्कत नहीं हो ग imagen पूरे अलफवेट में कहे रहा हूं कई भी awhile पूछा है कि दाय से दसवा क्या होगा तो दाय से दसवा मुझे नहीं आदे 27 में से जैसे आप इसको घटाएंगे यह किसमें चेंज हो जाएगा या नी 27 में जब 10 अब घटा दिए तो यह लेफ्ट से 17 हो गया और लेफ्ट से 17 आपको पता है कि अल्फाबेक्ट में 17 वा स्थान पर क्या आता है क्यों होता है पिर से देखिया एक और कुसा लेता होगा मिल्कुल हर कंसेट को क्लियर करते चलना है न जैसे पूछ रहा है कि बता रह 10 वाया कि किसमें चंग होगा है ओ क्यों तो यह जो होता है गिन्ते गिन्ते आओ होगी तो राइट चमीशों णाइट फटर classy सब्सबीच क्लिक गया क्या कि कि बताईे राइट से सतरह हुए हो यह मुझे नहीं पता हूं या राइट से 17 क्या होता है। मुझे इतना पता है कि राइट को चेंज कर सकता हूं और जैसे लेफ्ट मे चेंज करूँगा मुझे और मिल जाएगा तो 27 में से 17 घटाया 10 आया और 10 किदर से आया लेफ्ट से और मुझे पता है कि अंग्रेजी बड़ा माला मडेट से 10 क्या होता है जी होता है क्लियर है यानि यह सिंपल सिंपल सवाल है जो एक नंबर में आपके एक्जामें बनके आ सकते हैं लेफ्ट से पूछे पोजीशन पूछ दे या फिर राइट से पूछे और लेफ्ट और राइट से आपास आने से 17 को निकाल सकते हैं कोई दिक्कत आपको नहीं होगी अब चलिए कि अब सवाल आपके मन में होगा क्या अलफाबेट के उसल लडर में यही दो सवाल बनके आते हैं सर किसके डर नहीं यह सवाल एक वर्बन की आता है इसमें सिंगल लेटर नहीं पूछता यासे वाएं से दसवा सिर्प नहीं पुछेगा इसको डबल करके पूछता है यादि आपका कॉममर्टन चेंश कर रहा है आपको पता है की अलफाबेट सब्साट आपको याद है बसक्त को च लेकिन जब लेटर आपको मिल जाता है तो इस लेटर का दाया इधर होता है और इस लेटर का दाया इधर होता है यह जैसे उसका पास आता है और उसका दाया जाने की बात आती है तो इस लेटर का दाया इधर हो तो इसको मैं क्यों बता अग्छों अग्रेजिव बढ़न मेर बाए से दसवे के बाए पांचवा च्छर क्या होगा, तो बाए से दसवे के बाए पांचवा, 1, 2, 3, 4, 5, क्या दिख थे आपको, E फिर स्वाल आता है क्या, एक्जाम ने सीर यहीं करते रहेंगे हम, आल्फावट लीखेंगे पिर बाए से दस वह जाएंगे फिर बाए से पांच होआएंगे क्या इतनी फुरसत आपकी upfront इसका ट्रिक क्या बन सकता है अच्छे सबसे पहले समझो कि इस इस स्माल किتना बन सकता है पहले समझो है तबidents Depending सktion गें to सवाल सबाइने माला हैं लिए सब्सक्राइब यह सबस्क्राइब कहुत रहा ह ethics को सब्सक्राइब सबस्क्राइब कि इसी से पूरा चप्र अगा चार तरीके दालत cancer गश्वाफास एकक्जाम में आता है क्योंativite समसर्ट कि से על a Лat राइट का इस्तामाल करेंगे अगर सव्हदार्ट का दो लए जानटनानी पुर्णां करेंगे और सवानी अब कॉंस्थे हम सभी दो कि इस तरीके की को इससे किसे कर सकते हैं अच्छा यह जरूरी नहीं है कि हमेंसा दोनी कोश्टर कुछा जाएगा यह हो सकता है कि ऐसा फूश दे के अंग्लेजी मर्दमाल में बाये से दस हुए के बाये के पांच हुए के बाये के चौथे के दायनी और तीसरे के बाये बोचते हैं कि अगर इस तरी के questions बन गाएंगे तो directly trick हमारा क्या होगा चलिए चलिए दोस्तों मैं question का language नहीं लिख रहा हूं question का language बोलूँगा आप उसको note कर सकते हैं अगर copy अपने लेकर बैठाए तो इस question का language क्या होगा समझेगे इस question को मैंने लिखा था आपके सामने क्या होगा question का language अंग्रेजी वर्णमाला में बाए से दसवे के बाए पाँच वाक्षर क्या होगा यानि अंग्रेजी वर्णमाला में बाए से दसवे के बाए पाँच वाक्षर क्या होगा इसका language क्या होग इसका क्या होगा इसका क्या होगा इस सवाल आपके एकजाम में बन सकता है कैसे अंग्रेजी वर्डखमाला में बन में 22 यहाऊते हैं तो अगर लेफ्ट 10 में से left 5 में गठा देता, तो आपका answer क्या वन की आता? तो बताएये मुझी, left return में से जब left 5 गठेगा, तो क्या बचाएगा left से 5 और आपको पताए कि left से 5 क्या होता है? E होता है, और E आपका आयाथ या नही आता? बिल्कुल आयाथ, कैसे trick बनायाथ מצा? थोड़ा लेफ्ट से 10 के लेफ्ट 5 यानि आगे जाके फिर हम पीछे आए तो पीछे आए तो हमें माइनस करना पड़ेगा तो ध्यान रखना है जब भी कोस्टर लफ्ट राइट राइट हो हमेंसा माइनस होगे कैसे राइट से दस होएं तो राइट से दस होएं तो एक दो तीन चार पांच क्या होगा भी होगा तो यहां हमने क्या कहा था ह्यानि से माँनस तो माइनस करें तो क्या आएगा राइट से 5 बिन lover नहीं पना नहीं है आपको मैंने क्या सिखा है कि राइट से कोई भी साना तो मुझे और आपको याद नहीं उसको किसमें पाइट यहां कर दो तेखना है यह हैं है लिट से सद्लाइब करना। लेट मैं क्लिए है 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 यहां कहयoin है है लेट से 10 की राइट पbelsोता नहीं प靡़कुन जोड़Mad होगा है तो फिर अपाइल होगा अच्छा यहां राइक लग दियाला नग्य प्लस करना है राइट से स्टा RA तो इस तरीके के सवाल अगर बन के अपके एक्जाम में आते हैं तो देखे लिए सेकेंडों में विदाउट पेन और पेपर आप इस कोस्टल को स्वाग कर पाएंगे कैसे यह आपके शामने है यानि जब भी सेम कोस्टल पूस्टा है माइनस कर दो अलग अलग राइट लेफ्ट राइट रहता है तो प्लस कर दो कोई दिक्कत आपको नहीं होगी अब सवाल यह बनता है कि सर अगर यह दो के जगह पे ज़्यादा देदे ठीक है तब हम क्या करेंगे अच्छा सा सवाल आप देख लिए अगर उसके यह कोस्टन से एक्जाम र बीफ्ट से पंद्रहोंने यानि के दाहिनी और म 25 59 Hm समया से और इसके और गोंतर जाना है और यह कोस्टन से हमें यह कोई मतलब नहीं है यानि यह question जो हमारा है वो क्या है यह position-based problem related question नहीं है थोड़ा एक फिक्स समझें ना आप इस question को आप मैं पढ़ रहा हूँ position-based problem यानि alphabet के position से related questions को पढ़ रहा है alphabet का position जो होता है वो 26 होता है उससे आगे नहीं जा सकते हैं लेकिन अगर इillogical question exam में पूछ दे तो हमें क्या करना होगा क्या इस question को उसलब कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं हाँ कब कर सकते हैं जब alphabet rounding position में चले तब कर सकते हैं इसका उप्योग coding decoding chapter में भरपूर होता है तो यहां भी अगर illogical तरीके से question पूछ दे तो हम इस question का जबाब दे पाएं अगर मालेज़े इस तरीके का question आपके विज़ाब में आया है और आपके पास option है ग्यात नहीं कर सकते cannot be determined आप बिल्कुल महीं मारेंगे लेकिन आपको जहाँ answer निकालना है निकालना हो वहाँ इस question को कैसे निकालेंगे तो फोड़ा समझेगा अलफावेट्स होता है यह से लेकर और जट को होता है यानि इसका ऊन। इसका नॉटके शालिकशन सक्छो चंदार को कि जा है तो एससी तरीके से चलता है राउंडिंग को इसका इस कोशन को छोड़ब देंगे बिलлекून ुआ तो फिर यह हमारी तोविन है आपकी तविन है आपको मैंने जो तरीका पूम संफा उसी तरीके साब को आगे बढ़ना है लेफ्ट और राइट जब अलग लग रहे का तो क्या करना है जोड़ना है और से कितना हो जाएगा तो लेफ्ट से तीसवा स्थान मुझे तो नहीं के पता यह मुझे तो लेफ्ट 26 टक पता है लेफ्ट से 30 यह नहीं पता लेकिन अगर इस चुरह लेट से 26 क्या होता है 28 39 और 30 यानि लेट लेट 25 कितना आगे हैं । इसे कह सकते हो या फिर कह सब्सक्रब कि तीस तो इसका मतलब है, कि z से चार बार आगे जाने का मतलब है, a, b, c, b. इसका अंसर क्या होगा ? बात को समझवाया यानि लेफ्ट से तीसवे का मतलब होता है चाल क्लियर आप तीस में से जीतना आपको एक्स्टा रेसों 26 कटा दीजिए जो आया गहूंँ आपका लेफ्ट से पोजिशन हो जाएगा क्लियर दूसरा सवाल दे रहा है कि राइट और राइट प्लस होता है कि म आपको नहीं लेकिन आपने निकालना चाहों तो निकाल सकते हो इसलिए मैं को सब और बंके नहीं आये और आ सकता है तो हम क्या करें लेफ्ट में चेंज करना है तो किससे घटा आना था अचा इसको बेसी कमतलब होता है कि राइट से कितना 26 यहां तक हुआ और उसको और और कितना जोड़ है आठ जोड़ना पड़ेगा यानि आपको इससे आठ और इधर जाना पड़ेगा एक डो तीन चार पांट छे साथ आठ आठ तो आप साथ कुगे हैं यानि साता है न तो एक दो तीन चार पांट से आठ तो इस तरीके कोस्षन जो बनके आपके पास आएंगे एक उसक्षन आपके क्या होंगे इलोजिकर होंगे इसलिए आपको एक शीवर बतारों कि ऐसे कोस्षण एक्जाम बनके नहीं आ सकते पोशिबल नहीं हैं अगर आता है इलोजिकल है राइट सब्सक्राइब करना हमारे लिए अच्छा होगा वी ठीक है तो उसी कोस्तों को भी एक बार देखे लुदा मैं लिख दिया है यह तो पर फिर इसका लेटरन प्रशिया नहीं ओर लेकिन अगर दामा चाहते हो तो फिर आपको यहां से कांट करना पड़ेगा उल्टा इसलिए कि कोस्तों से इक्जाम बिल्कुल नहीं आएगे बिल्कुल निश्चीन रहीगा क्लियर है चलिए कुस्टन कौन से एक्जाम में बन के आ सकते हैं एक इसमें और उसको हम देख लेते हैं ताकि आपके एक्जाम में कुस्टन न छोटे चलिए दोस्तों ये सवाल इंपोटेंट है ये सवाल आपके एक्जामर बिल्कुल आ सकता है अगर अल्फाबेट से रिटेट कोस्टन पूछा जाएगा तो सवाल क्या कोड़ों पढ़ता हो मैं जहां से समझेगा बिल्कुल कुछ नहीं है अपिना पेना पेपर के आप इसको भी स्वाल करेंगे क्या है अंग्रेजी बढ़ने वाला में 22-15 के दाए साथवे के बाए दसवे के दाए पांचवे के बाए फ़र्ड अक्षर क्या होगा कै क्य AKC कैसे स्वाल कड़ें किसम तोड़ा समझेगा क्योंकि कोशन दो नहीं है दो चार पांच है ऐसे साथ बिद्दस करता कोई दिकत नहीं सवाल तोडने करना से सब से पहले भी को को एक साथ साथ एंधिया है किहां से चतना बड़ा दिया हières हम स्वाल एक साथ दौइं नह स्वाथ होगया अब इसको शुर्प ऑज से जार भी नहीं सब्सक्राइब माइनस का माइनस, माइनस की उपूर, पैर्स राइश, लेस्थरा आएगा, इसलिकिंग सब्सक्राइब, नहीं माम जाते हैं, आप देखो, अपनी इसब ऑन सावर भी को लेट, कि प्लाइब, वान सा से 14 क्या होता है मैं वाही एन होता है बन गया आपका एंसर हो गया था क्लियर है तो अलफाबेट का अगर सही पोजिशन दिया रहेगा तो कितने तरीके से कोस्टन बन के एक पर जान में आ सकते हैं यह मैंने आज आसके समने किया है और कोई भी क्योरी आपकी होगी कोस्टन मुझसे पूछना होगा तो आप मेरे वाट्सप पर मैसे कर सकते हैं कि सर जो कोस्टन आपने बताया था हो मेरी समझ में नहीं आया 9631257979 यहां वाट्सप नमबर है आप इस पर आप वाट्सप करके मुझसे सवाल पूछ सकते हैं कि जो आपने वीडियो में बताया हो मुझे समझ में नहीं आया चलिए कल मैं फिर एक नए वीडियो का साथ आऊँगा जहां अलफावेट का सही करम नहीं लिखा होगा कल हम पढ़ेंगे रिवर्स यानि अगर अलफावेट को उल्टा लिखा जाए यानि ए इधर लिखा जाए जेट इधर लिखा जाए तो इस तरीके के कोस्टन जब बनके आए लिखा तो सारे को करना आगहां आपको पता है कि कम से कम 10 से 12 टाइप में निखा है और उनसा वकॉम करेंगा तो आज हमने पढ़ा है जलब ऐल्फावेट को सही लिखा गया हो कल मपढ़ेंगे जब अलफावेट को उल्टा बिखा जाता है तब को सब्सक्राइब को सब्सक thank you so much, goodbye, take care